हेलो फ्रेंड्स, मैं चंद्र प्रकाश शर्मा आपका स्वागत करता हूं प्रोजेक्ट कॉमन सेंस में। आपको मालूम है कि हमारी Ncert की क्लास स्टार्ट हो गई है और ये क्लासेज आपके कहने पर ही स्टार्ट की गई हैं। आपने प्रतिक्रिया दी थी कि हाँ सर स्टार्ट कीजिए, तो ये स्टार्ट हुई है। तो ध्यान रखें कि प्रत्येक वीडियो पर आपकी प्रतिक्रिया बहुत ज़रूरी है आना, लाइक के माध्यम से और कमेंट दोनों के माध्यम से, क्योंकि अगर ये दोनों आती हैं तो हम मान के चलेंगे कि आप देख रहे हैं वीडियो, और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो हमारा जो है व्यू होगा वो ये होगा कि आप नहीं देख रहे हैं, और उसके अनुसार ही हम जो है एक्शन लेंगे कि ये आपको इंटरेस्टिंग नहीं लग रही है सीरीज, इसलिए रहने दिया जाए। तो ध्यान रखें, अगर आप अपना भला चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट और लाइक दोनों करें, और नहीं तो फिर आप जो जिस तरह से भटकते रहते हैं उसी तरह से आप भटकने का निश्चय कर चुके हैं, तो फिर भटकते रहिए। अब हम बात करते हैं दूसरे चैप्टर पर, विविधता एवं भेद भेदभाव पर। तो पहले चैप्टर में मैंने आपको बताया था कि विविधता क्या होती है और विविधता, असमानता, गैर बराबरी और भेदभाव में थोड़ा अंतर होता है। अब यहाँ पर बताया गया है कि किस तरह से विविधता जो होती है भेदभाव को जन्म देती है, तो यही हम बात करेंगे। आप देखेंगे कि जब विविधता होती है तो वो किसी कारण से विविधता जो होती है तो जो लोग एक दूसरों से अलग दिखते हैं किसी कारण से, जैसे कि रंग रूप के आधार पर, शारीरिक बनावट के आधार पर, हो सकता है उनकी प्रजाति विविधता हो, उनमें विविधता का एक प्रकार होता है प्रजाति विविधता, जिसके अंतर्गत क्या होता है, लोग अलग तरह की उनकी बनावट होती है, चेहरे के जो भाव हैं वो अलग तरह के होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं कि साउथ इंडिया के लोग या नॉर्थ ईस्ट के लोग। तो जब इस तरह की जो विविधता होती है, प्रजाति विविधता, तो उस स्थिति में देखा जाता है कि उनके साथ भेदभाव किया जाता है जो कि चिढ़ाने के रूप में होता है। तो हम देखेंगे कि आखिर ये क्यों होता है ऐसा। फिर साथ ही साथ आप इसमें ये भी देखेंगे कि ऐसे जो अनुभव होते हैं हमारे समाज में और हमारे आसपास मौजूद असमानताओं से किस तरह से जुड़े हैं। तो यही हम बात करेंगे मुख्य रूप से कि विविधता जो होती है वो असमानता को या भेदभाव को कैसे जन्म देती है। अब हम देखेंगे कि हम क्या हैं, हम कैसे हैं। तो महत्वपूर्ण चीज़ कि हम विभिन्न तरह की भाषाएं बोलते हैं जो अलग-अलग पृष्ठभूमि से लोग संबंधित होते हैं, अलग-अलग तरह का खाना खाते हैं, अलग-अलग तरह के उनके खेल होते हैं, अलग-अलग तरह के वो उत्सव मनाते हैं। और ये सब चीज़ें आप पिछले चैप्टर में देख चुके हैं कि इन सब चीज़ों पर वहाँ के भूगोल का और उनके इतिहास का इफेक्ट पड़ता है जहाँ पर वो रह रहे हैं। इसको हमने लद्दाख के लद्दाख के उदाहरण के माध्यम से और दूसरा उदाहरण केरल के माध्यम से समझा था। फिर आप देखेंगे कि संसार में आठ प्रमुख धर्म हैं और भारत में जो है इनके अनुयायी पाए जाते हैं। इन आठों धर्मों के भारत में सोलह सौ से ज़्यादा भाषाएं बोली जाती हैं और जो लोगों की मातृभाषाएं भी हैं, और यहाँ पर सौ से ज़्यादा नृत्य किए जाते हैं। अब ध्यान रखें, यहाँ पर जो बात की जा रही है, जैसे कि भाषा की बात की हमने, हमने नृत्य की बात की, तो ये जो विविधता है वो सांस्कृतिक विविधता है।
ध्यान रखिए, मैं आपको एक एक करके टाइप बता रहा हूँ विविधताओं के। मैंने धार्मिक विविधता आपको बताई, भाषाई विविधता आपको बताई और सांस्कृतिक विविधता बताई। तो इस तरह से ये विविधताओं के प्रकार होते हैं, तो आप धीरे धीरे इन चीज़ों को ध्यान रखें। फिर हम देखेंगे कि ये विविधता हमेशा ही खुश रहने का कारण नहीं बनती है। मैंने आपको बताया था पहले चैप्टर में कि विविधता होती है, हमें समृद्ध करने का काम करती है, हमारे जीवन को रोचक बनाने का काम करती है। लेकिन हमेशा ये ये काम करे, ये मतलब ऐसा नहीं है कि हमेशा हंड्रेड परसेंट की विविधता जो है खुश रहने का काम करती हो या लोगों के समुदाय को खुश बनाने का काम करती हो। कभी-कभी ये जो विविधता होती है लोगों को असुरक्षित करने का भी काम करती है। जैसे कि आप कई उदाहरण से इनको देख सकते हैं कि हमारे आसपास जो लोग रहते हैं जो हमसे बहुत भिन्न होते हैं, तो हम उन लोगों के साथ कम घुलते हैं। कहने का मतलब यदि आपके पास विभिन्न पृष्ठभूमि के लोग रहते हों, विविधता वाले लोग रहते हों या दूसरे धर्म के लोग रहते हों या दूसरी भाषा को बोलने वाले लोग रहते हों, तो आपका जो है उनसे घुलना मिलना कम होता है। जब क्योंकि ह्यूमन की टेंडेंसी होती है कि वो समान तरह के जो लोग होते हैं उनसे ज़्यादा इंटरेक्शन करते हैं। आप अगर एक चीज़ देखेंगे कि मान के चलिए आपका इंडिया में कहीं पर आपने ट्वेल्थ किया है, उसके बाद आपका हायर एजुकेशन के लिए आपका एडमिशन हुआ है कहीं पर, और आपको दो कॉलेज कॉलेज यदि अलॉट हो रहे हैं, जैसे कि एक तो साउथ इंडिया का और एक नॉर्थ इंडिया का, तो आपकी कोशिश रहेगी कि नॉर्थ इंडिया के कॉलेज में ही एडमिशन लिया जाए। तो ये क्यों होता है? ये इसलिए होता है क्योंकि आपके मन में एक असुरक्षा का भाव होता है कि वहाँ पर लोग होंगे, उनके खाने पीने का तरीका अलग होगा। जैसे कि आप साउथ इंडिया में देखते होंगे, सुनते होंगे कि वहाँ तो सिर्फ चावल ही खाने को मिलते हैं, नॉर्थ इंडिया का भोजन नहीं मिलता है, परेशान हो जाएँगे। तो ये वास्तव में एक असुरक्षा का भाव पैदा करता है। साथ ही साथ ध्यान रखें कि जब ये विविधता होती है और जब लोग हमसे अलग होते हैं तो हम लोगों से जो लोग होते हैं अलग दिखने वाले, उनके बारे में एक खास राय बना लेते हैं। मतलब उनसे हम घुले मिले नहीं हैं, कुछ नहीं है, इंटरेक्शन नहीं हुआ है, लेकिन उनकी विविधता के कारण ही हम उनके बारे में एक राय बना लेते हैं। अब यही हम देखेंगे कि यही जो राय होती है वो किस तरह से जो है भेदभाव को जन्म देती है। अब आप यहाँ पर एक कंसेप्ट पढ़ेंगे पूर्वाग्रह। पूर्वाग्रह के बारे में पढ़ेंगे तो पूर्वाग्रह की अगर आप डेफिनेशन देखते हैं तो मुख्य रूप से यही होती है कि जब हम किसी के बारे में, जब हम किसी, जब हम किसी के बारे में पहले से कोई राय, पहले से कोई राय बना लेते हैं तो उसे हम अपने दिमाग में जब बिठा लेते हैं तो उसी को हम पूर्वाग्रह के नाम से जानते हैं। कहने का मतलब यदि आप किसी व्यक्ति के से मिले नहीं हैं या फिर किसी व्यक्ति से आपका कोई संबंध नहीं रहा है, लेकिन फिर भी आपने उसके बारे में कोई एक विशेष राय बना ली है और उसे अपने दिमाग में बिठा लिया है, तो ये पूर्वाग्रह कहलाता है। और ध्यान रखें, ये जो राय होती है वो ज़्यादातर नेगेटिव होती है मुख्य रूप से, और साथ ही साथ इसके अंतर्गत कई चीज़ें आती हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे कि पूरी तरह से एक पैरा दिया है उन्होंने कि ग्रामीण लोगों के बारे में कुछ बातें बताई गई हैं और शहरी लोगों के बारे में कुछ बातें बताई गई हैं। तो उसमें से उन्होंने छांटने को बोला है आपको कि कौन कौन सी चीज़ें पूर्वाग्रह को व्यक्त करती हैं ग्रामीण क्षेत्र के लोगों के बारे में और कौन कौन शहरी क्षेत्र के लोगों के बारे में पूर्वाग्रह को व्यक्त करती हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे दूसरा पॉइंट कि ग्रामीण लोग अपने स्वास्थ्य को लेकर सतर्क नहीं होते हैं, तो हम ऐसा मान के चलते हैं। साथ ही साथ हम मान के चलते हैं कि वो अंधविश्वासी होते हैं। साथ ही साथ शहरी जीवन के बारे में हम मान के चलते हैं कि शहरी जीवन बड़ा आसान होता है और यहाँ के लोग बिगड़े हुए और आलसी होते हैं। तो मुख्य रूप से ये जो पूर्वाग्रह हैं, ये जो बातें कही ये पूर्वाग्रह से संबंधित हैं। आपने उनके बारे में पहले से ही जो है कुछ थॉट डेवलप कर लिए हैं, जैसे कि शहरी लोगों ने ग्रामीण क्षेत्रों के बारे में कर लिए और ग्रामीण क्षेत्र के लोगों ने शहरी क्षेत्र के लोगों के बारे में कर लिए। तो इस तरह के भी पूर्वाग्रह डेवलप हो जाते हैं। फिर आप देखेंगे कि हम कई चीज़ों के बारे में भी पूर्वाग्रही होते हैं, जैसे कि धार्मिक विश्वासों के बारे में या उनकी चमड़ी के रंग आदि के बारे में, वो कपड़े जिस तरह के पहनते हैं उससे भी हम पूर्वाग्रहों को डेवलप कर लेते हैं। तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखनी चाहिए कि जब आप पूर्वाग्रहों को डेवलप करते हैं, अब यहाँ पर तीन चीज़ें ध्यान रखना जोड़ के, जैसे कि मैंने आपसे बात की कि विविधता की, विविधता होती है, विविधता से आपने पूर्वाग्रह को डेवलप किया और पूर्वाग्रह से डेवलप क्या हुआ, भेदभाव। तो ये एक तरह से का एक प्रोसेस है। विविधता जहाँ पर होगी पूर्वाग्रह आपके खुद डेवलप हो जाएँगे। जैसे कि मुस्लिम समाज के लोगों के बारे में बताऊँ कि अधिकतर जो लोग हैं जो मुस्लिमों का विरोध करते हैं उनमें से मैक्सिमम 90% लोगों का मुसलमानों के साथ कोई इंटरेक्शन नहीं हुआ होता है डायरेक्टली। डायरेक्टली वो कभी नहीं मिले होते हैं मुख्य रूप से, लेकिन फिर भी उनके समुदाय के बारे में एक पूर्वाग्रह बना लेते हैं और वो पूर्वाग्रह क्या है, भेदभाव को जन्म देता है। तो ये चीज़ ध्यान रखें। साथ ही इसमें आपके लिए करने के लिए ये बताया गया है कि क्या आपके दिमाग में ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों को लेकर किसी भी तरह के पूर्वाग्रह हैं, ये आपसे खुद पूछा गया है। अगर आपको ऐसा लगता है कोई पूर्वाग्रह हैं, कौन-कौन से हो सकते हैं, तो उनको आप बता सकते हैं। साथ ही साथ पूछा है कि लोगों के दिमाग में ये पूर्वाग्रह क्यों होते हैं। तो पूर्वाग्रह मैंने आपको बता दिया कि जब भी असुरक्षा की भावना थोड़ी सी भी फील होती है तो पूर्वाग्रह अपने आप डेवलप हो जाते हैं, जो अधिकतर निगेटिव होते हैं। साथ ही साथ जिन पूर्वाग्रहों को आपने आसपास महसूस किया है उनकी एक सूची भी बनाइए तथा साथ ही साथ पूर्वाग्रह लोगों के व्यवहार को कैसे प्रभावित करते हैं। तो ये कुल मिलाकर पूर्वाग्रहों के बारे में बात की गई है कि लोगों के बारे में बिना मिले जुले आपने एक राय बना ली है, जो राय निगेटिव है वो पूर्वाग्रह है। तो ये पूर्वाग्रह आपके व्यवहार को कैसे डेवलप करेगी। अब आप खुद देखिए, अगर आपके दिमाग में मुसलमानों के प्रति पूर्वाग्रह बन गए हैं तो आप किसी भी रेलगाड़ी में सफ़र कर रहे हों और मुस्लिम यात्री यदि आपके सामने आके बैठ जाए और उसने जो है अपनी ड्रेस पहनी हुई है जो कि मुस्लिम लोगों की ड्रेस होती है, तो आपके दिमाग में कुछ ऐसे इस, इस तरह के विचार आने लगेंगे, कहीं ये आतंकवादी तो नहीं है। तो ये क्या है, ये सिर्फ और सिर्फ पूर्वाग्रह है।
तो इन चीज़ों को ध्यान रखिए। फिर हम बात करेंगे कि ये पूर्वाग्रह कितने पक्के होते हैं। फिर लड़के लड़की के भेदभाव की बात करेंगे कि लड़के और लड़कियों में जो भेदभाव होता है वो किस कारण से होता है। तो पहले मैं आपको बता दूँ, एक फेमस जो व्यक्ति हैं उन्होंने कहा है कि कोई भी जो स्त्री होती है या वो जन्म से स्त्री नहीं होती है, बल्कि उसे समाज के द्वारा बनाया जाता है। कहने का मतलब पुरुष होना और जो स्त्री होना ये ऐसा नहीं है कि जन्म से होता हो, बल्कि समाज के द्वारा उन्हें बना दिया जाता है कि ये पुरुष है, ये स्त्री है। कहने का मतलब इसमें हम देखेंगे समाजीकरण की जो प्रक्रिया होती है, समाजीकरण की प्रक्रिया किस तरह से भेदभाव को जन्म देती है, यही चीज़ हम देखेंगे। तो इसमें आप जानते हैं कि लड़के लड़कियों के बीच काफ़ी भेदभाव होता है हमारे समाज में और कई तरह से होता है। भेदभाव के स्तर आप खुद पहचानते होंगे, घर घरों में आप जानते हैं कितने तरह के जो भेदभाव है लोगों को जो है सहन करने पड़ते हैं। यहाँ पर एक भेदभाव का अलग रूप भी बताया गया है इन चित्रों के माध्यम से, और इन चित्रों के माध्यम से जो भेदभाव का रूप रूप बताया गया है उसमें पूर्वाग्रह की भी बात की गई है। यहाँ पर देखिए एक चीज़ कही गई है कि एक विकलांग बच्चा है, वो बैठा है तो वो विकलांग है, लेकिन जब भी ये कोई गलती करता है या कुछ भी करता है तो लोग इसे टॉन्ट देते समय मतलब बोलते हैं कि जिस तरह से आप विकलांग हैं उसी तरह से आपका दिमाग भी ख़राब है। मतलब लोगों को आपने ये सेंटेंस बोलते हुए कई बार सुना होगा। तो ये क्या है, ये वास्तव में जो है एक पूर्वाग्रह के अंतर्गत आपकी जबान से निकलता है। तो यही बात इसमें बताई गई है। तो जो विकलांग बच्चे होते हैं उनके बारे में लोगों के दिमाग में पूर्वाग्रह डेवलप हो जाते हैं और ये पूर्वाग्रह डेवलप होने के कारण आप जानते हैं कि वो भेदभाव का शिकार होने लगते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। फिर यहाँ पर एक प्रश्न किया गया है कि ऐसे जो विकलांग बच्चे होते हैं, आपका व्यू लिया गया है कि ऐसे विकलांग बच्चों को क्या सामान्य स्कूल में पढ़ाया जाना चाहिए या उनके लिए विशेष स्कूल होने चाहिए। तो आपको इस पर अपना, अपनी जो है राय डेवलप करनी है कि सामान्य स्कूलों में पढ़ाया जाए या जो है अलग से स्कूल होने चाहिए। तो इस पर अपनी राय डेवलप करते समय दो तीन चीज़ें ध्यान रखिए कि आप एक बात ये कह सकते हैं कि एक आयु तक उन्हें साम जो है विशेष स्कूलों में पढ़ाया जाना चाहिए, फिर उसके बाद उन्हें सामान्य स्कूलों में शामिल किया जा सकता है। जो भी आप महसूस करते हैं उसके पक्ष में जो है तर्क भी दीजिए कि आप अगर ये बोल रहे हैं कि विशेष स्कूलों में पढ़ाया जाना चाहिए तो क्यों पढ़ाया जाना चाहिए, सामान्य स्कूलों में पढ़ाया जाना चाहिए तो क्यों पढ़ाया जाना चाहिए, और दोनों स्कूलों में अगर अलग अलग समय पर पढ़ाया जाना चाहिए तो क्यों पढ़ाया जाना चाहिए। तो ये सिर्फ आपका व्यू लेने के लिए बताया गया है।
फिर यहाँ पर जो हम बात कर रहे थे लड़के लड़कियों के बारे में कि लड़के लड़कियों को जो है वो जन्म से लड़के लड़कियाँ नहीं होती हैं, बल्कि उन्हें समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा ये सिखाया जाता है। अब आप देखेंगे कि एक सेंटेंस बच्चों के जो लड़के होते हैं उनके लिए यूज किया जाता है कि वे रोते नहीं हैं, मतलब जो लड़के होते हैं वो रोते नहीं हैं, अर्थात जो पुरुष होते हैं वो रोते नहीं हैं। ये बात उनसे बचपन से कही जाती है, आप जानते हैं बचपन से ये बात उनसे बोली जाती है कि तुम रो मत, तुम तो लड़के हो, और धीरे धीरे ये उसका विश्वास बन जाता है कि हाँ मैं लड़का हूँ और मैं मुझे रोना नहीं है। और इसी का परिणाम होता है कि आप पुरुषों को भविष्य में रोता हुआ नहीं दिखा देखेंगे, बहुत कम देखेंगे। तो ये कैसे हुआ? ये समाजीकरण की प्रक्रिया से हुआ और समाजीकरण की प्रक्रिया पर उस बच्चे का विश्वास होने से हुआ। जबकि लड़कियों के बारे में माना जाता है कि लड़कियाँ जो हैं मृदुभाषी होती हैं, कोमल बोलना चाहिए लड़कियों को, तो ये भी लड़कियों में डेवलप हो जाता है स्वभाव, वो उसी तरह से व्यवहार करने लगती हैं, उनकी समाजीकरण की प्रक्रिया उसी तरह से गुजरती है, समाज उन्हें वो जो चीज़ें सिखाता है उसके अनुसार ही वो व्यवहार करती हैं। और इसी समाजीकरण की प्रक्रिया के दौरान वो कहीं ना कहीं भेदभाव का शिकार होती जाती हैं। तो यहाँ पर हमने बात की थी भेदभाव की और साथ ही पूर्वाग्रह की। अब हम बात करते हैं रूढ़िबद्ध धारणाएं बनाना। रूढ़िबद्ध धारणा बनाने का सीधा मतलब है कि जब हम किसी विशेष कारण से, जैसे कि किसी देश के कारण, किसी धर्म के कारण, जो कि मैंने आपको अभी मुस्लिम धर्म का एग्जाम्पल दिया, किसी लिंग का होने के कारण कोई विशेष धारणा अपना लें या अपने पूरे उस जो समुदाय है उसके बारे में एक विशेष धारणा अगर हम सोच लें तो उसे ही रूढ़िबद्ध धारणा के नाम से जाना जाता है। कहने का मतलब जब हम सभी लोगों को एक ही छवि में बाँध दें और उसके बारे में पक्की धारणा बना लेते हैं तो ये रूढ़ि रूढ़िबद्ध धारणा के नाम से जाना जाता है। जैसे कि इसमें देश के आधार पर आप क्या सोच सकते हैं, जैसे कि देश के आधार पर या ज़िले के आधार पर आपने ये चीज़ सुनी होगी अपने घर वालों से, जब भी आप घर से बाहर निकलते होंगे किसी भी दूसरे रीजन में तो आपके घर वाले बोलते होंगे कि वहाँ के लोगों से सावधान रहना, वहाँ के लोग ऐसे होते हैं, या वहाँ के लोगों से सावधान रहना, वहाँ के लोग ऐसे होते हैं। तो ये क्या है? ये रूढ़िबद्ध धारणा का एग्जाम्पल है। आपको आपके जो परिवार वाले हैं पूरी एक कम्युनिटी के बारे में, एक पूरे शहर के बारे में या देश के बारे में या राज्य के बारे में आपको बताते हैं कि वहाँ के लोग ऐसे होते हैं। अब आप खुद सोचिए कि क्या सभी लोग एक जैसे हो सकते हैं? बिल्कुल नहीं हो सकते। लेकिन ये क्या है? ये रूढ़िबद्ध धारणा है जिसके कारण से ऐसा होता है। ऐसा ही धर्म के मामले में होता है, जो कि मैंने आपको बताया, जो धर्म है बहुत, जो हम बोल सकते हैं मुस्लिम धर्म है जिसके बारे में नेगेटिव थॉट्स हैं, वो धर्म हुआ या अन्य कोई धर्म हुआ, ये तो हमने नेगेटिव चीज़ बात की। अगर पॉजिटिव चीज़ें भी कुछ होती है, हम किसी धर्म के बारे में बिल्कुल एक तरह से मान के चलते हैं कि हाँ इसके सभी लोग ऐसे होंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। साथ ही साथ हम जेंडर को लेकर भी बोल ये चीज़ें जो है धारणा बना लेते हैं कि लड़कियाँ ऐसी हैं, लड़के ऐसे होंगे, तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो रूढ़िबद्ध धारणा के अंतर्गत आती है। तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि कोई भी चीज़ हो या कोई भी गुण हो, भी व्यक्ति विशेष पर निर्भर करता है। वो गुण वहाँ के जो व्यक्ति हैं या पूरी कम्युनिटी है उसमें नहीं होगा। कहने का मतलब सभी कम्युनिटी में आपको अपराधी लोग भी मिल जाएँगे और सभी कम्युनिटी में आपको बुरे लोग भी मिल जाएँगे। इसलिए इस बात से हमें दूर रहना चाहिए कि रूढ़िबद्ध जो धारणाएँ हैं वो आपको जकड़ नहीं पाएँ। फिर हम जो बात करेंगे अगली महत्वपूर्ण चीज़, यहाँ पर एक मुसलमानों के बारे में एक रूढ़िबद्ध धारणा के बारे में बताया गया है। मुस्लिम लोगों के बारे में एक चीज़ कही जाती है कि जो मुस्लिम लोग होते हैं अपनी लड़कियों को पढ़ाने में रुचि नहीं रखते हैं। ये रूढ़िबद्ध धारणाएँ, सभी लोग ये सोचते हैं कि देखिए अपनी लड़कियों को पढ़ाना नहीं चाहते हैं, लेकिन वास्तव में इसका जो रीजन होता है वो उनकी गरीबी होता है। वो रीजन ये नहीं है कि वो पढ़ाना नहीं चाहते हैं, ये रीजन सिर्फ ये इतना है कि वो गरीब हैं। जहाँ पर भी ऐसे प्रयास हुए हैं कि उन्हें स्कूल में जाने की जो है सुविधा उपलब्ध कराई गई है फ्री में, तो वो मैक्सिमम लोगों ने जो है अपने बच्चों को, अपनी लड़कियों को स्कूलों में जो है पढ़ने के लिए भेजा है। तो ये वास्तव में एक रूढ़िबद्ध धारणा है जो कि मुस्लिम समुदाय से जुड़ी हुई है। तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखनी चाहिए। फिर हम बात करेंगे असमानता और भेदभाव की। असमानता जो होती है और भेदभाव की हम बात करेंगे। यहाँ पर मैं चीज़ आपको एक बता दूँ कि हमने तीन शब्दों पर हम कल से बात कर रहे हैं। एक था विविधता, एक असमानता और एक भेदभाव। इन तीनों चीज़ों पर हम बात कर रहे हैं। तो ध्यान रखें जो विविधता होती है वो वो भी भेदभाव को जन्म दे सकती है। मैंने आपको बता दिया किस तरह से भेदभाव हो सकता है। जो विविधता होनी होती है तो अर्थात एक जो समुदाय के लोग या दूसरे समुदाय के लोग हैं किस तरह से एक दूसरे के साथ भेदभाव कर सकते हैं। साथ ही साथ ध्यान रखें जो असमानता होती है वो भी भेदभाव को जन्म दे सकती है। जैसे कि असमानता मतलब गरीबी और अमीरी है, तो आप जानते हैं गरीबों के साथ भेदभाव का जो स्तर होगा वो अधिक देख, देखने को मिलता है। तो कहने का मतलब विविधता जो होती है, असमानता जो होती है, वो दोनों ही भेदभाव को जन्म दे सकती है। फिर आप इसमें देखेंगे कि, कि भेदभाव तब होता है जब लोग पूर्वाग्रहों या रूढ़िबद्ध धारणाओं के आधार पर व्यवहार करते हैं। ये बात मैंने आपको अभी पूरी तरह से समझा दी कि भेदभाव होने के लिए आपके दिमाग में पूर्व पूर्वाग्रह विकसित होती हैं, रूढ़िबद्ध धारणाएं विकसित होती हैं और इस कारण से आप जो है लोगों के साथ भेदभाव करने लगते हैं।
और जब आप देखेंगे कि जब आप भेदभाव करते हैं तो भेदभाव का स्तर भी कई तरह का होता है। आप उन्हें हो सकता है कोई विशेष काम करने से रोकें, कोई रोजगार करने से रोकें, या हो सकता है आप उन्हें कुएँ या हेडपम्प से पानी भरने से रोकें, मतलब कई स्तर का ये हो सकता है। और ये कई कारणों से भी हो सकता है। कारण वही है, धर्म अलग हो, भाषा अलग हो, या प्रथाएँ अलग हों, रिवाजें अलग हों। और ध्यान रखें, जब ये पूर्वाग्रह डेवलप हो जाते हैं, जब आप भेदभाव करने लगते हैं, विविधता के आधार पर भेदभाव करने लगते हैं, ध्यान रखें विविधता के आधार पर अगर आप भेदभाव करने लगते हैं, तब ऐसी स्थिति में होता क्या है कि आप उन दूसरे लोगों की जो विविधता है उसे निम्न कोटि का मानने लगते हैं। आप कहने लगेंगे कि अरे उनके धर्म तो वैसा ही है, अरे उनके रीति रिवाज निम्न कोटि के हैं। तो ये आप उसी स्थिति में कहते हैं जब आपके जो पूर्वाग्रह हैं वो बहुत ज़्यादा विकसित हो गए हैं और आप जो है विविधता को भेदभाव में बदलने के लिए जो है कोशिश कर रहे हैं। फिर आप देखेंगे बहुत से जो लोग होते हैं अपने खाने, कपड़े और घर की मूल ज़रूरतों को पूरा करने के लिए साधन और पैसे नहीं होते हैं उनके पास, इस कारण भी उनके पास उनके साथ भेदभाव किया जाता है। यही बात जो मैं आपको बता रहा था कि असमानता या गरीबी, जो निम्न स्तर के जो लोग होते हैं गरीबी के कारण जो है वंचित होते हैं, उनके साथ भी असमानता होती है और ये असमानता उन्हें जो है भेदभाव का शिकार होने के लिए मजबूर करती है। तो कुल रूप से अगर निष्कर्ष रूप में अगर यदि हम देखें, जो कि निष्कर्ष आप देखेंगे अब इसका, जो कि मैं आपको बता रहा था कि कुछ लोगों को विविधता और असमानता पर आधारित दोनों ही तरह का भेदभाव करना, भेदभाव का सामना करना पड़ता है। मतलब कोई व्यक्ति जो कि विविधता को दर्शा रहा है अन्य समुदाय से और साथ ही साथ उसकी पृष्ठभूमि गरीबी की है, तो वो दोहरे भेदभाव का शिकार होगा, दोहरा भेदभाव उसके साथ किया जाएगा। तो ये चीज़ भी हमें ध्यान में रखनी चाहिए। फिर आप देखेंगे कि आपको अन्य चीज़ों के आधार पर भी भेदभाव होता है, जैसे कि कुछ कामों को दूसरे कामों से बेहतर माना जाता है, उन कामों को पवित्र माना जाता है, जबकि दूसरे कामों को अपवित्र या गंदा माना जाता है। आप जाति व्यवस्था में देख सकते हैं इस चीज़ को। जाति व्यवस्था में आप जानते हैं एक सीढ़ी की तरह संरचना थी, एक सीढ़ी नुमा एक पदानुक्रम था, उसके अंतर्गत जो सीढ़ी के सबसे ऊपर जो लोग थे उन्हें ऊँची जाति के लोग या उत्कृष्ट जाति के लोग बोला जाता था, और जिन समूहों की स्थिति नीचे थी उन्हें अछूत आदि का दर्जा दिया जाता था। तो अछूतों के द्वारा जो काम किया जाता था उसे हम जो है निम्न कोटि का मानते थे, और निम्न कोटि का मानने के साथ साथ इन अछूतों के साथ या अयोग्यों के साथ हम जो है भेदभाव भी करते थे, और ये भेदभाव कई स्तर पर किया जाता था। तो ये चीज़ भी ध्यान रखें आप। साथ ही साथ इसमें जो है दलित शब्द के बारे में बताया गया है। जो दलित शब्द आप आजकल सुनते होंगे तो उस दलित शब्द का सीधा सा मतलब है कि ये नीचे कही जाने वाली जाति के लोग होते हैं, जो अपनी पहचान के लिए इस दलित शब्द का इस्तेमाल किया जाता था इनके लिए पहले से। और इसका जो मतलब होता है वो होता है दबाया हुआ या कुचला गया, दबाया गया या कुचला गया। और ध्यान रखें, सामाजिक पूर्वाग्रह और भेदभाव ने दलितों को, दलित लोगों को लगातार दबा के रखा है और सरकार इनके लिए अनुसूचित जाति शब्द का प्रयोग करती है। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं। फिर आप देखेंगे, फिर आप देखेंगे कि भीमराव अंबेडकर का एग्जाम्पल यहाँ पर दिया है। भीमराव अंबेडकर के बारे में आप जानते हैं, हमारे संविधान के निर्माता रहे हैं, भारतीय संविधान के पिता के नाम से जाना जाता है और ये दलितों के बड़े नेता थे उस समय और इन्होंने दलित समुदाय के अधिकारों के लिए लड़ाई लगी, लड़ी थी और ये महाजाति के थे। फिर आप देखेंगे कि ये बाद में वकील बनने के लिए इंग्लैंड गए थे और उन्होंने दलितों के बच्चों को स्कूल कॉलेज भेजने के लिए प्रोत्साहित किया। इसका सीधा सा मतलब ये है, जब भी आप भीमराव अंबेडकर को गहराई से पढ़ेंगे तो पाएंगे कि भीमराव अंबेडकर ने जो ये बुराई थी, उस बुराई से निपटने के लिए दलितों को एक मंत्र दिया कि आप ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेशन ग्रहण कीजिए। अगर आप एजुकेशन ग्रहण करेंगे तो ये जो आप पे दलित का जो है भेदभाव किया जाता है दलित के आधार पर, तो वो होना बंद हो जाएगा। तथा साथ ही साथ नौ सरकारी नौकरियां करने को उन, उनसे कहा। फिर उन्होंने दलितों के मंदिर में जाने के लिए भी कुछ आंदोलन किए। साथ ही साथ उन्हें एक नए धर्म की तलाश थी जो उन्हें संतुष्ट कर सके, इसलिए उन्होंने बौद्ध धर्म में भी लास्ट में ग्रहण किया था। तो ये उनके जीवन के बारे में कुछ बातें थीं जो आपको इस सिक्स स्तर पर आनी चाहिए। फिर आप देखेंगे कि वही बात कही गई है कि वो महाजाति के थे और महाजाति में जो है बम्बई प्रांत में उस समय जो है अछूत श्रेणी में ये जाति आती थी। फिर आप देखेंगे कि इन्होंने जो है, जो भीमराव अंबेडकर थे, उन्होंने लगातार संघर्ष किया था। फिर हम बात करेंगे हमारे स्वतंत्रता आंदोलन की, कि समानता के लिए संघर्ष कैसे हुआ। अर्थात कहने का मतलब जो भेदभाव होता आ रहा था, आप जानते हैं कि भारतीय समाज में जातिवाद के आधार पर अछूतों के साथ भेदभाव किया जाता था, तो इसके साथ जो है संघर्ष किया गया इस बुराई के साथ। साथ ही साथ जिन भी लोगों के साथ जो है भेदभाव किया जा रहा था स्वतंत्रता से पहले, उन सभी के लिए समानता के लिए प्रयास किया। और वो समानता के लिए प्रयास किस तरह से हुआ, तो आप देखेंगे कि आज़ादी की जो लड़ाई लड़ी गई, आज़ादी की लड़ाई में समानता को एक प्रमुख बिंदु माना गया। और उस समय ये तय किया गया कि जैसे ही हम स्वतंत्र होंगे तो समानता के आधार पर सभी जो देश के नागरिक हैं उनके साथ व्यवहार करेंगे, चाहे वो दलित हों, औरत हों, जनजाति लोग हों, तो उनकी, उनको जो गैर बराबरी का जो अभी सामना करना पड़ता है वो उन्हें नहीं करना पड़ेगा। साथ ही साथ उस समय दलितों ने संगठित होकर मंदिरों में प्रवेश के लिए भी संघर्ष किया, महिलाओं ने भी पुरुषों के समान शिक्षा के अधिकार के लिए संघर्ष किया।
तो कहने का मतलब यही है कि लोगों ने समानता का दर्जा प्राप्त करने के लिए संघर्ष भी किया है। यहाँ पर हमने बात की थी विविधता की, असमानता की और उससे जो भेदभाव उत्पन्न होता है उसकी। फिर आप इसके आगे का स्टेप देखेंगे कि भेदभाव के बाद फिर होता क्या है कि जिन जातियों के साथ भेदभाव होता है उनमें जागृति फैलती है और जागृति फैलने के बाद वो आंदोलन आदि करते हैं या अपने अधिकारों की प्राप्ति के लिए कदम उठाते हैं। तो इस तरह से ये एक प्रोसेस होता है। तो इस तरह से दलित हों, महिलाएँ हों, इन्होंने अपने अधिकारों के लिए जो है लगातार लड़ाइयाँ लड़ी, लगातार संघर्ष किया, स्वतंत्रता से पहले भी किया, स्वतंत्रता के बाद भी किया। तो वही चीज़ इसमें बताई गई है। फिर आप देखेंगे कि जो हमारे संविधान का जब निर्माण हुआ था, संविधान जब बन रहा था, उस समय हमने समानता को अपनाया। आप प्रस्तावना को पढ़िए भारत की, भारत के संविधान की, उसमें आपको समानता से संबंधित बातें दिखाई देंगी। तो इस तरह से हमने समानता को लागू किया। आपके आर्टिकल में देखेंगे आप मौलिक अधिकारों में जो छुआछूत की जो बुराई है, अस्पृश्यता है, उसको समाप्त कर दिया गया, अर्थात अछूतों को हमने अधिकार दिया कि उनके साथ भेदभाव नहीं किया जाए। तो कुल मिला के यही बात कह रहा हूँ मैं कि समानता को स्थापित करने के लिए, अर्थात जो भेदभाव किया जा रहा था उसे समाप्त करने के लिए हमारे संविधान निर्माताओं ने जो है काम किया था। कानूनों का निर्माण भी किया। आप देख सकते हैं एस सी एस टी अधिनियम बनाया, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम बनाया। तो ये सारे काम उस समय जो है किए गए, लगातार किए जा रहे हैं। लगातार जो कानून बने उनमें संशोधन भी होते हैं, अगर पॉजिटिव संशोधन किया जा रहा है तो। तो इस तरह से कुल मिला के निष्कर्ष यही था कि हम जो गैर बराबरी है उसके लिए संविधान के जो लेखक हैं, संविधान सभा के सदस्य थे, उन्होंने जो है महत्वपूर्ण काम किया था। फिर आप देखेंगे कि हमारे देश की जो विविधता है, मैंने आपको सबसे शुरू में ये बात बताई थी कि विविधता को बचाए रखने के लिए संविधान निर्माताओं ने महत्वपूर्ण काम किया। लोगों के धर्म को, लोगों की भाषाओं को, लोगों के त्योहारों को खुले रूप से व्यक्त करने की आज़ादी दी। और हमारे संविधान में आपको पता है अभिव्यक्ति की आज़ादी है, वो इसी कारण से है क्योंकि हमारे जो संविधान निर्माता थे उन्होंने इस बात पर बल दिया था। जो हमारे संविधान निर्माता थे उन्होंने इस बात पर बल दिया था कि लोगों को ये अधिकार होने चाहिए। ये हमारे संविधान की जो प्रस्तावना है उसका जो है फोटो है, जो कि शुरू में बताया गया है उसमें कि हम भारत के लोग किन किन चीज़ों को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मसमर्पित करते हैं। साथ ही साथ आप जानते हैं कि धर्म की बराबरी के लिए या धर्म, धार्मिक आधार पर विविधता बनी रहे, लोगों के साथ भेदभाव नहीं किया जाए, इसलिए भारत को धर्मनिरपेक्ष देश घोषित किया गया। अर्थात भारत में धर्मनिरपेक्ष देश घोषित करने का मतलब है कि जो सरकार होगी सभी धर्मों के साथ समान व्यवहार करेगी, किसी के साथ भी असमान व्यवहार नहीं करेगी। तो इस तरह से ये चीज़ें हुई और इस तरह से हमारे संविधान निर्माता जो कि आपके सामने बैठे हैं, तो इन लोगों ने ये दूरदृष्टि अपनाई कि जो विविधता है इसे हमें किसी भी कीमत पर बना के रखना है और जो भेदभाव हो रहा है उसे हमें समानता स्थापित करनी है। समानता ही वह मूल्य है जिसके आधार पर हम निरंतर संघर्ष करते रहना होगा और समानता को प्राप्त करने के लिए लोगों ने संघर्ष भी किया है, आज भी जारी है, चाहे महिलाएँ हों, दलित हों या अन्य कोई हो, समानता का अधिकार प्राप्त करने के लिए लगातार संघर्ष कर रहे हैं। तो इस तरह से ये इस चैप्टर की बुनियाद थी। पहला चैप्टर आपने देखा विविधता, दूसरा देखा विविधता और भेदभाव। अगर आप दोनों चैप्टर को पढ़ते हैं और फिर 10-15 मिनट थोड़ा पुस्तकों को बगल से रख के थोड़ा सोचते हैं कि आखिर हमने क्या सीखा, तो आप पाएंगे कि आपने बहुत सी ऐसी चीज़ें पाई या सुनी जो मैंने आपको बताई, जो कि बहुत गहरी थी। तो प्लीज़ चैनल से जुड़े रहें और ध्यान रखें, कमेंट करके प्रतिक्रिया ज़रूर दिया करें, क्योंकि आपका कमेंट और लाइक he है जो हमें पता पड़ता है कि आप रेगुलर जुड़े हैं। और सीरीज हमने चालू की है तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम एक तरफा सीरीज चलाएंगे, इसका सिर्फ मतलब ये है कि आपके सहयोग करने पर, आपके लगातार जुड़े रहने पर ही सीरीज चलेगी। Thank you.